हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चरण सिंह। आप देख रहे हो LU farming और आज हम विजिट करेंगे cotton factory जिसका नाम है जय श्री बालाजी Cotton Meel. तो मैं अभी फ्रंट गेट पे खड़ा हूं Meel के, और ये जो प्लांट है फुली ऑटोमेटिकली प्लांट है जिसमें लेबर की बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। आगे इसके रोड है और फ्रंट गेट से आप देख रहे हो सामने जो cotton पड़ी हुई है। तो मैं आपको अंदर जाके दिखाता हूँ कि Factory का जो सिस्टम होता है वो किस प्रकार से होता है और कैसे जिनिंग का काम होता है, प्रेस किस प्रकार से होती है। राइट में देख रहे हो जो ऑफिस बन रहा है इस Factory का, नया ऑफिस अभी अभी ये 2 महीने पहले ही स्टार्ट हुई है cotton factory. और अभी ये पुराना ऑफिस है, ये पुराना ऑफिस है, इसके आगे धर्मकांटा लगा हुआ है। सामने cotton पड़ी हुई है, नरमा जिसको बोलते हैं। और <clears throat> इसके बारे में हम पूरी पूरी जानकारी देंगे, तो आप वीडियो को अंत तक देखना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। तो सामने जो ट्रैक्टर दिखाई दे रहा है वो लोडर है और लोडर इसके माध्यम से नरमा है वो होपर में डाला जा रहा है। ये जो आप देख रहे हो जिसमें नरमा डाला जा रहा है वो उसको होपर कहते हैं। और होपर इसमें 15 से 20 क्विंटल नरमा आता है होपर में, और एक बार इसमें डाल दिया जाता है और ऑटोमेटिकली प्लांट है, आपको पता है। तो ये पूरा का पूरा जो cotton है वो यहाँ से खींचता रहता है। अभी मैं पास में आपको जाके दिखाता हूँ कि किस प्रकार से नरमा इसमें आगे पास होता है। पहले काम यहाँ पर cotton है, इसकी पूरी डस्टिंग हो जाती है। यहाँ पर डस्ट है वो पूरी निकाल दी जाती है यहाँ से। पास से मैं आपको दिखाता हूँ। अभी ये देख रहे हो जो मशीन चल रही है, ऊपर से cotton गिर रही है और यहाँ पर cotton डाल दी जाती है। और ऊपर यहाँ से ट्रॉली, ये जो पट्टी देख रहे हो आप है, इस ये देखो इसमें चल रहा है पट्टी है, इस पट्टी से नरमा आगे जिनिंग में लेके जाता है। ये पट्टी, इस पट्टे के सहायता से देखो नरमा जा रहा है आगे, और आगे ये जो नरमा है वो आगे जाता है जिनिंग में। ये यहाँ से होता हुआ अंदर Factory में जिनिंग में जाता है नरमा।
ये जो सामने दिखाई दे रही है उसको ट्रॉली बोला जाता है। इसमें नरमा डाल दिया जाता है और वो एक एक ये इसमें अब मैं आपको दिखाऊंगा नरमा किस प्रकार से डाला जाता है। इस पट्टे के सामने आके ये ट्रॉली रुक जाती है, जैसे अभी ये रुक गई है, और इसमें ऑटोमेटिकली इसमें नरमा डाला जाता है। आप देख रहे हो नरमा इसमें डाला जा रहा है, ये देखो। और ये जो ट्रॉली है ये अपने आप ये DR मशीनें लगी हुई है। ये जो प्लांट है ये 20 इसमें मशीनें लगी हुई है जो जिनिंग का काम करती है। और इसके आगे जो इस ट्रॉली में ये देखो सेंसर लगा हुआ है, आप देख रहे हो। इस सेंसर से पता चलता है कि ये DR machine में Cotton है या नहीं है तो ऑटोमेटिकली इसमें Cotton को डाल दिया जाता है। ये एक एक करके सभी DR मशीनें में Cotton डालती रहेगी। ये टोटल आप देख रहे हो इस प्लांट में टोटल 20 DR मशीनें हैं जिससे जिनिंग का काम होता है। और ये यहाँ से आप देख रहे हो कि Cotton को अलग कर लिया जाता है और बनोड़ों को अलग कर दिया जाता है। मैं आपको हाथ में लेके दिखाऊंगा कि Cotton किस प्रकार से अलग हो जाती है। ये देख रहे हो आप, यह Cotton है जो बनोड़े अलग हो गए हैं और Cotton है वो अलग हुई है, ये Fiber बन गया अभी। और यहाँ से ये मशीनों के नीचे डाल दी जाती है सारी की सारी Cotton. इस प्रकार से इसमें ये काम होता है Cotton का। ये रोटेशन घूमता रहता है। और ये टोटल 20 DR machine है इसमें। ये Cotton नीचे जाके, नीचे एक पट्टा लगा होता है उस पे जाके ये सारे की सारी Cotton उस पे गिर जाती है, Fiber. ये बनोड़े देख रहे हो आप, बनोड़े अलग हो गए हैं, Fiber अलग हो गया है। ये घूमते घूमते एक साइड में इसका चैम्बर बना होता है, पूरे बनोड़े वो एक साइड में आ जाता है और Cotton आगे प्रेस के लिए चली जाती है।
ये देख रहे हो आप बनोले, इनका अलग से ढेर, यहाँ से ये बनोले गिरते रहते हैं और अलग अलग ढेर बना दिए जाते हैं। अलग ही इनका अपार्टमेंट होता है एक बनोलों का, और यहाँ से ये पैकिंग होके बोरी में डाल दिया जाता है। तो अब ये Fiber आप देख रहे हो, इनकी एक गांठ बना दी जाती है। इस पे ये पट्टा घूमता रहता है और इस पे ये सारी की सारी Cotton, आगे जाके मैं आपको प्रेस भी दिखाऊंगा कि cotton factory में प्रेस किस प्रकार से होती है ये Cotton. ये देख रहे हो नीचे पूरा एक पट्टा लगा होता है और उस पे जाके ये Cotton गिर जाती है और उस पट्टे की सहायता से आगे ये प्रेस तक Fiber जाते हैं। फोगर लगे हुए हैं उसमें थोड़ा मॉइस्चर डालने के लिए, ताकि रेसी की लेंथ है वो ज़्यादा आए। अगर ये थोड़ी इसमें मॉइस्चर होगा Cotton में तो इसकी रेसी की लेंथ है वो थोड़ी लंबी रहती है, इसलिए थोड़ा बहुत इसमें मॉइस्चर रखा जाता है। अभी अपने जा रहे हैं वहाँ पर प्रेस का काम होगा। गांठ बना दी जाती है, क्विंटल, 1.5 क्विंटल, 1.75-2 क्विंटल की गांठें बनती है। वो भी किस प्रकार से बनती है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसमें आके सारी की सारी ये जो Cotton है वो इलेक्ट होती है और बार बार इसको प्रेस किया जाता है। ऊपर से प्रेशर लगा होता है, वो इस पर Cotton को बार बार प्रेस करता है। अभी आप देख रहे हो इसमें प्रेस हो रही है, ये ऊपर जा रहा है, कभी ये नीचे जा रहा है, तो ये प्रेस का काम हो रहा है यहाँ पे। मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बताया था कि ये जो पूरा का पूरा प्लांट है वो फुली ऑटोमेटिक है। तो ये देखो एक गांठ है वो बनके तैयार हो गई है और ये 180 डिग्री पे घूम के खाली है वो इस साइड में आ जाएगी और उसमें आप देख रहे हो वो भरी हुई गांठ है वो उस साइड में आ जाएगी। ये खाली हो गई है अभी, और जो ये गांठ है ये अभी पैकिंग के लिए तैयार है। तो उसके बाहर प्लास्टिक की रस्सी पलेटी जाएगी और कपड़ा लगा दिया जाता है ताकि वो ख़राब ना हो। अभी ये प्लास्टिक की रस्सियाँ डाल रहे हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा किस प्रकार से ये डालते हैं और उसको बंद कर दिया जाता है। ये देखो प्लास्टिक की इसमें रस्सियाँ डाली जा रही है। अलग अलग गांठों में अलग अलग रस्सियाँ डाली जाती है, किसी में 8, किसी में 10, किसी में 7, किसी में 5। अभी ये पूरी की पूरी एक गांठ बन के तैयार हो गई है।
अब इस गांठ में इसका पहले वेट करेंगे और इसका ये कपड़ा है, सूती कपड़ा, उसे ढक दी जाती है ताकि कोई गोदाम में आगे गोडाउन में लगे तो ये ख़राब ना हो। तो इस प्रकार से cotton factory में ये नरमा आता है। उसके बाद में कैसे प्रेस होती है, जिनिंग कैसी होती है, ये सारा मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया है। वेट हो गया है, अब इसको गांठ को बाहर निकाल दिया जाएगा। फिर इसमें और भी कुछ चीज़ें हैं, मैं Factory में आपको दिखाऊंगा कि इसमें बहुत सारी मशीनें लगी होती है। वो ये मशीन का ये केबिन है, इस रूम में मशीन है, प्रेशर मशीन है, हाइड्रोलिक और भी मशीनें हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो अभी गांठ बन के तैयार हुई है उसका मॉइस्चर कितना है, वेट कितना है, सारा का सारा स्क्रीन पे डिटेल रहती है। और एक आगे भी इसमें मशीन लगी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो प्रेस का काम है ये पूरा हाइड्रोलिक है, तो इसको ये कंट्रोल करता है प्रेशर को, और जो भी सारा इक्विपमेंट है इसको ये कंट्रोल करती है ये मशीनें। बड़ी बड़ी मोटरें लगी होती है इसमें, ये देख रहे हो। ये लाट है पूरा बन के तैयार हो गया। कुछ इसमें रिजेक्टेड गांठें होती है, जो ये रस्सियाँ टूट जाती है उसको अलग कर दिया जाता है। और जो साफ एकदम, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये एकदम साफ गांठ है, ये इसको बेल्स बोलते हैं। तो ये बेल बन के पूरी तैयार हो गई है। एक बार मैं पूरा आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ये देख रहे हो बनोले अलग हो गए हैं और बनोलों की पैकिंग होके बोरी में डाल दिया जाता है और उसकी ऑक्शन करवा दी जाती है। तो पूरा प्लांट मैंने आपको दिखाया है कि शुरुआत से लेकर अंत तक क्या होता है। यहाँ बस ये लेबर लगी होती है। अब इसमें एक पार्ट और भी रह गया है ऑयल मिल का, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से ऑयल मिल का काम।